तमाम तरह के नाम पर जो बजट बढ़ा था, क्या वो काम करवाए गए थे?
जी फिर से एक बार रिपीट कीजिए चित्रा जी।
नहीं, मैं आपका सवाल नहीं समझ पाया।
मैं मैं मनोज तिवारी जी आपके पास आ रही हूं। संजय सिंह से ये मेरा सवाल है, हरीश खुराना ने दस्तावेजों के साथ जो आरोप लगाए हैं उसमें यह कहा जा रहा है कि दरअसल Granite flooring, rain harvesting और भी तमाम बातों का वो जिक्र करते हैं कि इसके नाम पर बजट तो बढ़ा दिया गया लेकिन काम नहीं हुआ।
नहीं नहीं मैं हाँ हाँ please. तो अगर अगर कोई आरोप उनके तरफ से लगाया गया था तो इसकी जांच करनी चाहिए थी ना इन लोगों को।
हम्म
हमारे दिल्ली सरकार के मानकों के जिस आधार पर स्कूल बने हैं उससे भी कम मानक में एमसीडी ने, इनकी सरकार जहां पर है, भाजपाइयों ने जो सरकारी स्कूलों में कमरे बनाए हैं ज्यादा महंगे बनाए हैं, ज्यादा बजट वाले बनाए हैं।
हम्म
लेकिन जांच तो मनीष सिसोदिया की होनी चाहिए, जो विश्व के फोरम पे जाके हिंदुस्तान की शिक्षा के बारे में बताते हैं,
यही
हम्म
जिनको कभी लंदन बुलाया जाता है, कभी सिंगापुर बुलाया जाता है, कभी अमेरिका के राष्ट्रपति की पत्नी हिंदुस्तान आती है तो वो कहती है मनीष सिसोदिया द्वारा बनाए गए सरकारी स्कूलों को हमें देखना है। पूरी दुनिया में जिस सरकारी स्कूलों की प्रशंसा हो रही है, दूसरे राज्य जहां आके हमारे सरकारी स्कूल देखते हैं और प्रशंसा करते हैं, हमारी आलोचना वो लोग कर रहे हैं जो हमारे
ठीक है। मनोज तिवारी जी, हाँ,
जी
बच्चों को सरकारी स्कूलों में नमक रोटी खाने के लिए देते हैं।
क्या यही बातें बीजेपी को पसंद नहीं आ रही हैं जो आरोप लगा रहे हैं संजय सिंह जी?
ये दृश्य आपने भी अपने चैनल पे दिखाया।
अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे वो कह रहे हैं कि मनीष सिसोदिया का बड़ा नाम हो गया है। दिल्ली में अगर अमेरिका के राष्ट्रपति आते हैं, उनकी वाइफ जाकर वहां पर देखती हैं, उनकी तारीफ करती हैं, क्या ये बातें पसंद नहीं आ रही हैं बीजेपी को? वो बोल रहे हैं।
देखिए, अंतरा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे गए होंगे, क्या हुआ वो तो वो जाने, लेकिन अभी अभी इन लोगों ने केरल से एक टीम बुला करके यहां के स्कूलों की जांच करवाई और बोले कि केरल की सरकार ने हमारे स्कूल को बहुत अच्छा बोला। तब तक केरल का एजुकेशन मिनिस्टर का ट्वीट आ गया कि भाई हमने तो किसी को भेजा ही नहीं।
हम्म
केरल में इनके अरविंद केजरीवाल जी जाके कहते हैं दिल्ली में तो एक सेकंड बिजली नहीं कटती है, यहां तक कि स्कूल एक दुकानों से जनरेटर और इन्वर्टर बिकना बंद हो गया। अब ये दोनों बात का जवाब संजय जी दे दें कि क्या केरल की सरकार ने आपसे पूछा नहीं कि हमने तो किसी को भेजा नहीं, आप किसको अंतर्राष्ट्रीय बना के ला रहे हो, किसको केरल का बना के ला रहे हो? आज दिल्ली हंस रही है सर। अरविंद केजरीवाल जी कहते हैं ना जनरेटर मिल रहा है दिल्ली में, ना इन्वर्टर मिल रहा है, क्योंकि यहां बिजली कटती ही नहीं है तो क्यों जनरेटर इन्वर्टर रहेगा।
अब देखो संजय भाई, आप तो विद्वान आदमी हो, कब आपको हंसना है आप हंस के टाल दोगे, क्योंकि आप यहाँ पे बीज, हाँ, क्योंकि इस बात को हंसी में उड़ाएंगे ना, क्योंकि ये सीरियस बातें हैं।
वो हंस रहे हैं आपकी बात पर। हाँ।
अरे सारे चीजों के बावजूद चाहे तीन साल लगा, जांच तो होने दीजिए, जांच होगा, दूध का दूध पानी का पानी होगा।
हम्म।
अगर कोई भी बिल्डिंग जो सरकारी है, परमानेंट स्ट्रक्चर, अगर नौ साढ़े नौ लाख रुपया कितनी हालत में भी दस लाख रुपया से ज्यादा नहीं है, मैं इसको प्रूव करने को तैयार हूं। और जिन लोगों ने अट्ठाईस तीस लाख में कमरे बनाए, वो भी वो कंक्रीट की छत नहीं है चित्रा जी।
ठीक है।
गांव में कड़ी कुंडी होला ना, तो कड़ी लगा के कुंडी लगा के वैसन छत बनावल बा, ओकरा के कैसे ये लोग तीस लाख रुपया लेकर के मनीष सिसोदिया जी को देना पड़ेगा हिसाब।
हम्म।
और देखिए, सत्ता में रहते आप भले इसको भटका दीजिए, लेकिन देश का इतिहास है।
तो केजरीवाल जी का डर जायज है मनीष सिसोदिया को लेकर। हम्म।
अरविंद केजरीवाल जी का डर बिल्कुल जायज है, क्योंकि इतना सेव, इतना उनको बचाने में लग गए हैं कि उसकी जांच की आंच मुख्यमंत्री जी को भी आने वाली है।
जांच की आंच सीएम तक पहुंचने वाली है संजय सिंह जी, इसी वजह से फेस सेविंग का काम कर रहे हैं मुख्यमंत्री।
देखिए मनोज भाई कभी-कभी ऐसी बातें कर जाते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे कहां आपकी चर्चा हो जा रही है, कहां आपकी प्रशंसा हो जा रही है, इसको तो हम नहीं जानते। अरे भाई, अमेरिका के राष्ट्रपति की पत्नी भारत में आपकी अनुमति के बगैर नहीं आ सकती, विदेश मंत्रालय आपके पास है, सरकार आपकी है, वो यहां पर आई थी, तो अब आप अगर उनको भी झूठा कहने के लिए तैयार है तो मैं तो इसमें कोई सफाई नहीं दे सकता। आप अपनी सरकार से पूछ के बताइए कि वो अमेरिका के राष्ट्रपति की पत्नी आई थी या कोई दूर, कोई दूसरा चेहरा बना के हम लोग लेके आके और सरकारी स्कूलों को, सरकारी स्कूलों को हमने दिखवा दिया।
नहीं नहीं, मैं उनको झूठा नहीं कह रहा हूं। नहीं
और जहां तक प्रश्न है, मैं आपसे ये कह रहा हूं जी, आप कुछ बोल रहे जी
संजय भाई, मैं, मैं यहां आपको रोकूंगा। संजय भाई एक सेकेंड, संजय भाई एक सेकेंड, संजय भाई एक सेकेंड, एक सेकेंड, मैं उस पे सवाल नहीं उठा रहा हूं।
जी,
मैं सवाल उठा रहा हूं कि उनको आपने जो स्कूल दिखाया वो एक स्कूल बना है।
अरे मैं चुप हूं, आप बोलिए जी जी।
जो आपने अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि की बात कही, मैं उन पे सवाल नहीं उठा रहा हूं, लेकिन केरल से अभी जो आए थे उनको केरल सरकार ने कहा कि हमने नहीं भेजा, इस पे आपका क्या कहना है?
केरल वाले मामले में तो फजीहत हुई थी ना संजय सिंह जी, जब वहां से क्लैरिफिकेशन आ गया कि सच्चाई नहीं है इसमें।
देखिए देखिए स्टालिन जो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री आए उन्होंने झूठा स्कूल देख लिया, जो तेलंगाना के मुख्यमंत्री आए उन्होंने झूठा स्कूल देख लिया, महाराष्ट्र के झारखंड के प्रतिनिधि आए
केरल,
हम्म।
उन्होंने यहां झूठा स्कूल देख लिया।
केरल,
अमेरिका के राष्ट्रपति की पत्नी आई, उन्होंने झूठा स्कूल देख लिया। किसी एक केरल का उदाहरण भी आपका, आपकी बात सही हो सकती है, मैं उससे इनकार नहीं कर रहा हूं, लेकिन दुनिया के तमाम प्रतिनिधि यहां आए, उन्होंने दिल्ली के सरकारी स्कूलों की प्रशंसा की। आप दिल्ली के सांसद हैं, इस बात की खुशी होनी चाहिए आपको। अगर दिल्ली में कुछ भी अच्छा आपकी एमसीडी करेगी तो हमारे मुख्यमंत्री जी को उस बात की प्रसन्नता होगी।
है।
लेकिन आप लोग तो बाहर बोर्ड लगा देते हैं कि क्षतिग्रस्त बिल्डिंग है, छज्जा कभी भी गिर सकता है, अंदर ना जाइए, और वहीं पे बच्चों को आप पढ़ाते हैं। आप बताइए कैसे कैसे इन चीजों को लोग यकीन मानेंगे कि जो मनीष सिसोदिया शिक्षा के क्षेत्र में
सं, संजय भाई
हाँ।
अद्भुत, अनुकरणीय और विश्वस्तरीय काम करके दिखा रहे हैं, उनको आप भ्रष्टाचारी बोल रहे हैं। तो आप ताकत में हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं, आप जांच की एजेंसियां लगा सकते हैं, गिरफ्तार करवा सकते हैं।
ठीक है, आप ताकत में हैं, इस वजह से ताकत का इस्तेमाल कर रहे हैं। मनोज तिवारी जी वो कह रहे हैं ताकत में है और ताकत का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं उनके खिलाफ।
अब आप देखिए,
और वो ये भी कह रहे हैं कि एक एक करके क्यों मंत्रियों को गिरफ्तार करवाया जा रहा है, सबको एक साथ गिरफ्तार करवा लीजिए।
अभी मैं अभी मैं तिमार, हाँ तो अगर इतना जानकारी है अरविंद केजरीवाल जी के पास तो वो सारा जानकारी दे देंगे, हम एसीबी से लड़ेंगे, हम कहेंगे इनको भी गिरफ्तार करो, लेकिन किसी मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री के कहने से किसी को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है।
हम्म
आज जो अपराधी है उसको बचाया भी नहीं जा सकता। चित्रा जी, मैं जैसे अभी भाई ने कहा, संजय भाई ने, कि एक स्कूल पे लिखा था कि यहाँ पे क्षतिग्रस्त है, दूर रहें। तिमारपुर के एक स्कूल में अभी मैं गया था, वहां पे एक पूरे स्कूल के जो बाथरूम सेक्शन है उसको किनारे से करके लिखा गया है उधर जाना लड़कियों का मना है, और उस पूरे स्कूल में करीब तीन हजार बच्चियां हैं और मात्र चार बाथरूम के जो पर, पर टेम्पोररी लगता है उस पे स्कूल चल रहा है।
हम्म
हमारा कहना है कि हम ये नहीं कह रहे जो स्कूल आपने दिखाया वो स्कूल ठीक नहीं था, वो ठीक था स्कूल, लेकिन जो स्कूल हम दिखाना चाहते हैं उसको भी तो दिखाने का आप परमिशन दो।
हम्म
बुलाने वाला अतिथि भी आपका होगा, स्कूल बताएंगे भी आप, तो फिर तो सेटिंग हो गई ना।
हम्म
हम आपको हम 800 स्कूलों का पता देना चाहते हैं, उन 800 स्कूलों में किसी स्कूल में तो ले चलो, अमेरिका के प्रतिनिधि को ले चलो, संजय भैया, स्टालिन जी के आदमी को ले चलो।
ठीक है, ठीक है, एक क्लोजिंग कमेंट जल्दी से दो लाइन में संजय सिंह जी। ठीक है, वो कह रहे हैं कि कुछ ऐसे स्कूलों को मॉडल के तौर पर बनाकर और तमाम नेता जो आपकी विचारधारा से सहमति जताने वाले आते हैं उनको लेकर पहुंच जाते हैं और फिर ढोल बजाकर सबको सुनाते रहते हैं। संजय सिंह जी, एक क्लोजिंग कमेंट जल्दी से।
यस।
देखिए देखिए, बड़ी बड़ी घटनाएं इन लोगों के साथ हो जाती हैं चित्रा जी, बड़ी घटनाएं हो जाती हैं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे उसकी खिल्ली उड़ती है। एक बार इनके सांसद प्रवेश वर्मा जी, उन्होंने कहा कि आइए मैं दिखाता हूं एक ऐसा दिल्ली का स्कूल जो बिल्कुल जर्जर अवस्था में है और ये देखिए कमरा, यहां पर बच्चे टेबल टेनिस खेल रहे हैं। ये हो जाता है इन लोगों के साथ। क्या करेंगी आप? जब कुछ भी बोलना है तो बोलते रहिए।
हम्म।
सरकारी स्कूल उच्चतम नहीं, देश नहीं दुनिया में आज दिल्ली के सरकारी स्कूल उदाहरण बन रहे हैं।